हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल STUDY MITRA में। तो फ्रेंड्स, हम सभी जो है कृष्ण भक्ति शाखा में अष्टछाप के प्रमुख कवियों को देख रहे थे। तो कल की क्लास में हम लोगों ने देखा था कृष्णदास जी को। आज के जो हमारे कवि हैं वह है परमानन्द दास जी, इनके बारे में हम लोग जानते हैं। ठीक है, तो बने रहिएगा हमारे साथ। चलिए आइए जानते हैं। तो अष्टछाप के प्रमुख कवि परमानन्द दास जी। तो परमानन्द दास जी का जन्मकाल का जो समय माना जाता है, कब से माना जाता है? तो चौदह सौ तिरानवे ईस्वी इनका जन्म का समय माना जाता है। और विक्रम संवत की दृष्टि से देखें तो पंद्रह सौ पचास। मृत्यु काल का समय क्या है? मृत्यु काल का समय इनका है पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी। वहीं विक्रम संवत की दृष्टि से देखें तो सोलह सौ उनतीस। ठीक है, इनके गुरु कौन हुए थे? इनके गुरु हुए थे वल्लभाचार्य जी, जो कि मैं हमेशा कहती हूँ कि अष्टछाप के जो भी कवि हुए उन सभी के गुरु कौन है, बिल्कुल आपको ध्यान में रखना है कि कौन किसके गुरु थे। ठीक है, तो गुरु इनके कौन थे परमानन्द दास जी के? वो थे वल्लभाचार्य जी। इनकी रचनाएं, तो इनकी रचनाएं देखिए स्वतंत्र रूप से इनकी कोई भी रचनाएं उपलब्ध नहीं होती है, पर कुछ पद इनके जो हैं वह परमानंद सागर के नाम से संकलित किया गया है, जिसमें कि कुल कितने आठ सौ पैंतीस पद हैं। कुल कितने आठ सौ पैंतीस पद हैं। इनके अतिरिक्त कुछ पद जो है इनका परमानंद के पद और वल्लभ संप्रदाय कीर्तन पद संग्रह के नाम से भी संकलित है। तो बिल्कुल आप तीनों बात को ध्यान में रखेंगे। इनके रचित पदों को परमानंद सागर के नाम से भी संकलित किया गया, जिसमें कि आठ सौ पैंतीस पद संकलित है। दूसरा, परमानंद के पद और वल्लभ संप्रदाय कीर्तन पद संग्रह के नाम से भी संकलित किया गया है कुछ पदों को। इनके बारे में विशेष तथ्य क्या क्या है वो देख लेते हैं। तो सूरदास जी के बाद वात्सल्य रस का प्रयोग करने वाले दूसरे अष्टछापी कवि हुए ये परमानन्द दास जी। आप सभी जानते हैं कि सूरदास जी जो है वात्सल्य रस के सम्राट कहे जाते हैं। उनके बाद अगर अष्टछाप में किसी का भी नाम आता है वात्सल्य रस के क्षेत्र में तो वह है परमानन्द दास जी। इनके अधिक पद बाल लीला विषयक है। इनके अधिक पद जो हैं क्या है, बाल लीला विषयक हैं। और भी इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य है, उनको भी हम लोग देखते हैं। अगला पॉइंट है कि इन्होंने कृष्ण के माधुरी पक्ष की लीलाओं का वर्णन अधिक किया है। इन्होंने जो है कृष्ण के माधुरी पक्ष की लीलाओं का वर्णन अधिक किया है। इसी कारण से इनकी भक्ति पत्ती जो मानी जाती है वो मानी जाती है माधुरी भाव की। ठीक है, इनकी भक्ति पत्ती जो मानी जाती है माधुरी भाव की मानी जाती है। अगला पॉइंट है, इनके पदों में सूरसागर की भांति भागवत की कथा का वर्णन नहीं किया गया है, परंतु इन्होंने कृष्ण के मथुरा गमन से कृष्ण के मथुरा गमन से भंवर गीत तक का प्रसंग मुख्यतः इन्होंने वर्णन किया ही है। ठीक है, आप सभी जानते हैं कि सूरसागर में भागवत कथा का वर्णन किया गया है, लेकिन इन्होंने अपने पदों में जो है सूरसागर की तरह भागवत कथा का वर्णन नहीं किया है, लेकिन मथुरा गमन से लेकर भंवर गीत तक का प्रसंग इन्होंने उसमें व्याख्यान किया है अपने पदों में। तो परमानन्द दास जी के बारे में यही थी विशेष तथ्य, विशेष बातें। और एग्जाम के दृष्टिकोण से ये काफ़ी महत्वपूर्ण है भी, खास करके इनका जो मतलब इनके जो गुरु थे वो इम्पोर्टेंट हो जाता है, और जन्म काल का जो समय है ये इम्पोर्टेंट हो जाता है, और इनकी जो रचनाएं हैं ये महत्वपूर्ण हो जाता है। ठीक है, तो इन सभी बातों का बिल्कुल आप ध्यान में रखेंगे। और आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले कवि के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।